सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल study city gk को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study city gk के अंदर। दोस्तों आज हम करेंगे हरियाणा पंचायती राज एक्ट से संबंधित धाराएं, ठीक है। इससे पहले दोस्तों हम भाग से related वीडियो कर चुके हैं, ठीक है। पंचायती राज से संबंधित जो भाग है, पांच भाग है, उनसे related क्या क्या चीज़ें हैं वो हम समझ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो भाग, जो पार्ट था इस वीडियो का, वो आपका जो है दोस्तों वो अध्याय से related करवाया था हमने कि अध्याय कौन सा अध्याय किससे संबंधित है, ठीक है, कितनी कितनी धाराएं हैं। आज दोस्तों हम धाराओं के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और इनको बड़ी ही अच्छे तरीके से हम पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से। और दोस्तों इसका जो Pdf है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, और इसका जो टेस्ट है बिल्कुल Free Test है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों यहाँ से। सबसे पहला जो है, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है अध्याय एक की धाराओं की बात कर लेते हैं। अब दोस्तों अध्याय के बारे में मैंने पढ़ाया था तो आपको मैंने एक चीज़ समझाई थी कि अध्याय एक किससे संबंधित है। तो दोस्तों अध्याय एक जो था वो आपका उसके जो एक्ट है उसका विस्तार, उसके शीर्षक और परिभाषाओं से संबंधित था, ये हमने पढ़ा था वहां पर। तो इसी प्रकार से उसकी धाराओं की भी बात की थी हमने। अध्याय एक के अंदर दो धाराएं थी, मात्र दो धाराएं थी, एक और दो, ठीक है। तो उन धाराओं के बारे में बात करते हैं। धारा एक जो है दोस्तों वो किससे संबंधित है? वो संबंधित है एक्ट का जो शीर्षक है और उसका विस्तार है, उससे ये संबंधित है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या है, देखो कोई भी एक्ट है, कोई भी कानून है, कोई भी किताब है, जो उसका जो पहला पेज है या पहली लाइन होती है तो वो किसके बारे में होती है, वो उसके शीर्षक के बारे में होती है, ठीक है। तो इसका शीर्षक जो है वो पहली धारा के अंदर शीर्षक हो जाएगा और उस शीर्षक के बारे में और उसके नीचे जो है दोस्तों, अब वो शीर्षक है उसके साथ में उसका विस्तार भी बताएगा, भाई ये नाम होगा इसका, क्या नाम होगा, शीर्षक मतलब क्या होगा शीर्षक इसका, हरियाणा पंचायती राज एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे इसका शीर्षक होगा, ठीक है। उसका विस्तार कहां कहां पर यह लागू होगा, तो दोस्तों ये पूरे हरियाणा के अंदर लागू होगा, ये सभी को मालूम है, ठीक है। तो पहली धारा तो हो जाती है ये। उसके बाद दोस्तों धारा दो, ठीक है, धारा दो है वो सभी की परिभाषाओं से संबंधित है। तो दोस्तों आपको बीच में ही मैं एक बात बता देता हूं, ये जो धारा वगैरह है ये लास्ट में हम एक वीडियो आपको देंगे जिसमें कुछ धाराएं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धाराएं हैं वो ट्रिक से याद करवाने की कोशिश आपको करेंगे, ठीक है। तब तक हम अच्छे से इन चीजों को पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं सभी की परिभाषाएं। धारा नंबर दो में क्या है, सभी चीजों की परिभाषाएं हैं। तो दोस्तों परिभाषाएं किस चीज की हो सकती है, जैसे सरपंच किसको कहा जाएगा, उप सरपंच किसको कहा जाएगा, ठीक है, ग्राम पंचायत क्या चीज होती, इन सभी कोई भी चीज है उस सभी की जो क्या है इसमें जो है परिभाषाएं दे रखी हैं। तो दोनों दोस्तों ये जो शुरुआत की दोनों धाराएं हैं I hope कि आपको समझ में आ गई होंगी, अच्छे से याद भी हो गई होंगी। चलते हैं आगे।
आगे दोस्तों बात करते हैं अध्याय नंबर दो की, ठीक है। अध्याय नंबर दो के अंदर धाराओं की बात कर लेते हैं। जो अध्याय नंबर दो है तो दोस्तों मैंने अध्याय के अंदर बताया था आपको, अध्याय नंबर दो जो है दोस्तों वो आपका ग्राम पंचायत, ठीक है, पंचायत समिति और जिला परिषद, ठीक है दोस्तों, जिला परिषद से संबंधित जो भी प्रावधान है, ठीक है, ठीक है, प्रावधान है, उन सभी के बारे में ये जो है अध्याय था, ठीक है। जो भी ग्राम पंचायत, जो भी पंचायत समिति और जिला परिषद के प्रावधान हैं, सामान्य प्रावधान, ज़्यादा डेप्थ वाले क्वेश्चंस तो मैंने बताए थे कि वो उनका तो अलग अलग भाग के अंदर अलग अलग चीज़ें हैं। जैसे भाग तीन में क्या है, ग्राम पंचायत से संबंधित है, भाग चार के अंदर क्या है, पंचायत समिति से संबंधित है। इस प्रकार के क्वेश्चन हमने पढ़े थे वहाँ पर, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम ध्यान में रखते हुए यहाँ पर दोस्तों जो भाग दो है ना उसमें है ग्राम पंचायत, और भाग तीन में क्या है, पंचायत समिति है, और चार में है जिला परिषद, ऐसे है दोस्तों, ठीक है। तो प्रावधान की बात यहाँ पर कर रहे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको भाग और अध्याय वाली वीडियो अच्छे से समझ आ जाती है तो आगे कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो अध्याय दो के अंदर आपको समझ आता है कि प्रावधान है, सिंपल सिंपल से प्रावधान है, तो वो क्या प्रावधान है समझते हैं। तो दोस्तों दूसरा अध्याय शुरू होता है धारा तीन से, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। दोस्तों क्या है कि इसमें ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद की क्या है, अवधि है, ठीक है। और अवधि कितनी होती है, पांच वर्ष होती है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफी बार ये पूछा जाता है आपसे, कितने वर्ष होती है, पांच वर्ष होती है, ठीक है। तो दोस्तों इसको आप अच्छे से याद भी कर सकते हैं। जैसे देखो अवधि, अवधि, ठीक है, तो यहाँ पर ए है, ए किस प्रकार का दिखाई दे रहा है, तीन के तरह, तो आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं कि ये क्या है, अवधि जो होती है वो धारा तीन के अंदर आती है, ऐसे भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल से प्रावधान है, कुछ चीजें आप याद रखने की कोशिश जरूर करें। अब बात करते हैं धारा चार की। अब धारा चार जो है दोस्तों उसमें आती शपथ। तो दोस्तों जो इन मेंबर्स को, जो भी मेंबर्स होते हैं, सरपंच वगैरह जो भी सदस्य होते हैं, इनको शपथ वगैरह दिलाई जाती है, तो वो किसके अंदर है, धारा चार के अनुसार ये होता है, ठीक है। अब बात करते हैं जैसे शपथ के अंदर दोस्तों आपको बीच में पै नजर आ रहा होगा, ये किस प्रकार का नजर आ रहा है, चार के जैसा, तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब आगे है दोस्तों अध्याय दो की धाराएं, क्योंकि अध्याय दो की धारा जो अध्याय दो के अंदर जो धारा है वो तीन से लेकर छह तक है, ठीक है दोस्तों। तो हमने दो धाराएं पढ़ ली है, अब दो धाराएं और बची है अध्याय दो की, वो भी समझ लेते हैं। दोस्तों अध्याय दो के अंदर जो है धारा पांच जो है वो है त्याग पत्र से संबंधित, ठीक है, त्याग पत्र से संबंधित जो है ये धारा है दोस्तों, ठीक है। इस्तीफा देना ये आपको कहा जाता है कि त्याग पत्र से ये संबंधित है, ठीक है। और यहाँ पर जो है धारा छह जो है, ठीक है दोस्तों, धारा जो छह है वो है आकस्मिक रिक्तियों को भरना, ठीक है, आकस्मिक रिक्तियों को भरना। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये है आपका, इसको आप समझने की कोशिश करें। जैसे कि दोस्तों अचानक किसी की मृत्यु हो जाए, ठीक है, पंच सरपंच की, तो दोबारा जो पंच सरपंच का जो पद भरा जाता है उसको कहा जाता है आकस्मिक रिक्ति को भरना, ठीक है दोस्तों, ये आप याद रखने की कोशिश करें, ठीक है। तो आगे चलते हैं दोस्तों, आप बात करते हैं दोस्तों अध्याय तीन की, ठीक है।
अब एक चीज यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों, ठीक है, भाग दो, सॉरी भाग पहले एक की बात कर लेते हैं। भाग एक में कितने अध्याय थे? दो अध्याय थे, ठीक है। भाग एक में कितने अध्याय थे? दो अध्याय थे दोस्तों, ठीक है। तो अध्याय एक और दो जो है, जो कि उसके शुरुआत के इंट्रोडक्शंस के ही बारे में बताता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये हो जाता है। अब आती है बात दोस्तों भाग तीन की, ठीक है, भाग दो की, सॉरी भाग दो की बात आती है। भाग दो में जो है तीन से लेकर छह तक की जो है अध्याय हैं, ठीक है। भाग दो के अंदर तीन से छह तक के जो है अध्याय हैं। तो जो तीसरा जो अध्याय है दोस्तों वो भाग नंबर दो के अंदर आता है। और भाग नंबर दो किससे संबंधित है दोस्तों? ये आपका ग्राम पंचायत से संबंधित है, ठीक है, ग्राम पंचायत से संबंधित है पूरा भाग, आप याद रखें इस चीज को। तो ये जो पहला अध्याय है अध्याय तीन, ठीक है, जो कि ग्राम पंचायत का है, जो कि अध्याय नंबर तीन है, ठीक है। ये जो है धारा जो है इसके अंदर धारा है दोस्तों धारा सात, ठीक है। जो धारा सात है दोस्तों उसके अंदर है सभा क्षेत्र का सीमांकन। तो दोस्तों सभा क्षेत्र का सीमांकन इसके अंदर बताया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर है दोस्तों आगे है धारा नंबर आठ। आठ जो है दोस्तों, धारा नंबर आठ जो है वो ग्राम पंचायत का गठन और स्थापना से संबंधित है। तो काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों ये आठ नंबर धारा, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। आठ नंबर धारा में क्या है? ग्राम पंचायत का गठन और स्थापना, ठीक है, ये आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। आगे चलते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पर मैंने बताया कि अध्याय नंबर तीन के अंदर जो है वो सात से लेकर बारह तक की धाराएं हैं दोस्तों, ठीक है। हम पीछे ही पढ़ चुके हैं सेकंड पार्ट में, और यहाँ पर दोस्तों सात से बारह तक की धाराएं आप पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है धारा नौ की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो है ग्राम पंचायत की सीटों का जो है आरक्षण यहाँ पर धारा नंबर तीन के अंदर है, ठीक है। उसके बाद अवधि की बात करें, यहाँ पर धारा दस के अंदर जो है पद की अवधि दे रखी है, ठीक है दोस्तों। ये उसकी अवधि नहीं, ये सिर्फ पद की अवधि है, ये आप याद रखें, ठीक है। तो पद के लिए जो अवधि है, और ये किसका पद है? ग्राम पंचायत से रिलेटेड जो भी पद होंगे उनका है, ठीक है दोस्तों। ग्राम पंचायत से रिलेटेड जो भी पद होंगे उनकी पद की अवधि किसमें है? धारा दस के अंदर है, ठीक है, आप ये याद रखेंगे। आगे चलते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पर है ग्यारह नंबर धारा। ग्यारह नंबर धारा के अंदर दोस्तों क्या है? ग्राम सभा की बैठक और कोरम, ठीक है दोस्तों। ग्राम सभा की बैठक और कोरम इसके अंदर आता है धारा नंबर ग्यारह के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण है, कोरम से रिलेटेड क्वेश्चंस काफी पूछे गए थे और इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चंस जो बनते हैं, जो भी इनके अध्यक्ष चेयरमैन जो भी कुछ होते हैं, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो होते हैं, वो सब कुछ मैं करवाऊंगा दोस्तों, आप टेंशन न लें, ठीक है। एक चीज आप और ध्यान रखें, अब ग्यारह नंबर धारा के अंदर अब देखो दोस्तों ग्राम सभा और एक ग्राम पंचायत, ये दोनों अलग अलग है, ठीक है। पंचायत ये अलग अलग है दोस्तों, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे, ठीक है। तो ग्राम सभा मतलब दोस्तों अलग होता है, जैसे गांव के लोग ही उसमें शामिल होते हैं, ग्राम सभा कहलाती है, ठीक है। तो दोस्तों ये आप याद रखेंगे। अब एक चीज समझने की कोशिश यहाँ पर करें, ग्यारह नंबर जो धारा है दोस्तों वो ग्राम सभा की बैठक और कोरम से संबंधित है। अब धारा नंबर तेरह आप यहाँ पर कंपेयर करके याद करने की कोशिश करें, धारा ग्यारह और धारा तेरह को कंपेयर जरूर कर लें। धारा ग्यारह जो है दोस्तों वो ग्राम सभा की बैठक और कोरम से संबंधित है, और जो धारा जो तेरह है वो दोस्तों ग्राम पंचायत की बैठक और कोरम से संबंधित है, ठीक है। आगे आएगी ये धारा तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। यहाँ पर आगे है दोस्तों धारा नंबर बारह, ग्राम सभा की शक्ति और कार्य, ठीक है दोस्तों। ग्राम सभा की जो शक्ति और कार्य है वो धारा नंबर बारह के अंदर आपके आते हैं, ठीक है दोस्तों। ऐसे करके आप इनको याद कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। मैंने आपको पहले ही बता दिया है इसकी जो Pdf और जो इसका जो है टेस्ट जो है, बिल्कुल टेस्ट जो Free Test है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो यहीं तक थी दोस्तों, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।